हेलो फ्रेंट्स माइसेल्स के जी डी दोस्तों आप लोग चानते होंगे दुनिया के सबसे बड़े आदमी जैप वेजॉस उनके बारे में आज बहुती सीग्रेट में बात बताने जा रहा हूँ जैप वेजॉस दुनिया के सबसे अमीर आदमीयों में से एक एमेजॉन के फाउंडर जैप वेजॉस आज मुख्य कारेकारी अधिकारी CEO का पद छोड़ रहे है हाँ दोस्तों जैप वेजॉस ने जीन्दिगी में इस सफलता को प्राप्त करने के लिए बहुत कड़ी मेहनत कि उनकी सफलता का सफर इतना आसान नहीं था वे एमेजॉन पर सिर्फ किताबे बेचा करते थे इसके अलावा एक गेराज में काम किया करते थे अपनी सफलता से उन्हों उन्होंने एक मुकाम हसिल किया है जिसकी गवाई आज पुरी दुनिया देती है इस सफलता को प्राप् चारों से अवगत कराते हैं। जेफ वेजोस ने कहा है कि बिजनेस्मेन को आने वाले कल के लिए तैयार रहना चाहिए और असफलता से नहीं घवरना चाहिए। सहासिक कदम ही जीवन में आपको आगे लेकर जाते हैं। जेफ वेजोस का कहना है कि अगर आप आलोचोना नहीं जहिलना चाहते हैं तो कुछ नहीं करने के प्रयास मत करिए। उसका मानना था कि अगर आप सोचते हैं कि सिफ वो ही काम करेंगे जो आपको लगता है कि जरूरी हो जाएगा तो आप बहुत सारे मौके कावा देंगे। जेफ वेजोस ने कहा है कि आपको भविश्य में देखना होगा और पता लगाना होगा कि करना क्या है क्योंकि शिकायते करना कोई रंदिती नहीं होता है। कि मैं जानता हूँ कि अगर मैं फेल हो जाता हूँ तो मुझे अफसोस नहीं होगा लेकिन एक चीज जिसका मुझे अफसोस हो सकता है वो है उसके लिए प्रयास नहीं करना जीवन में तरकी करने के लिए हमें लगातार परिस्रम करते रहना चाहिए जैफ वैजोस ने दुनिय बिजनेसमें बनकर आप भी उनके जीवन में सफलता के मंतर पर अमल करने पर अपने बिजनेस या फिर केरियर में सफल हो सकते हैं आप भी काम्याबी की एक नई इबारत लिख सकते हैं थैंक यू विश यू अल दे बेस्ट और स्टे टून विट केजडी